एक ऐसा फुल बोड़ी वाइटनिंग ट्रीटमेंट जो आपकी बोड़ी की डाकनेस एंड जो भी डाक एरियाज होते हैं उनको लाइटन एंड वाइटन कर सकता है। फ्रेंज चाहे लड़के हो या लड़किया, इसकीन को फेयर एंड खुपसरुत बनाना हर कोई चाहता है। लेकिन बढ़ती गर्मी के कारण अधिक पसीना आने की वज़ा से, इसकीन पर बेवजा का कालापन आने लगता है। और इसकीन डल दिखने लगती है। तो आज इस वीडियो में, कोकनोट वेल के साथ एक ऐसा फुल बोड़ी वाइट न्यू ट्रीटमेंट आपके साथ सेयर करने जा रही हूं। जो स्कीन की डलनस एंड कालेपन को हटा कर स्कीन को फेयर बनाएगा। और इंस्टेंट एक गलोइंग स्कीन प्रोवाइट करेगा। अगर आपकी बोड़ी में कोई संटैन हो रहा है। इसके लिए में एक बाउल में एक चमच बैकिंग पाउडर लेकर इसमें दो चमच कोकनोट वेल एड करूँगी। अच्छे से मिक्स करूँगी। और अपने हैंड लेग एंड जहां भी आपको डार्कनेस है बोड़ी के किसी भी पार्ट पर वहाँ पर तीन से चार मीट रब करते हुए अपलाई कर लेना है। रब करने से क्या होगा कि जो आपकी स्कीन पर डैडी स्कीन होगी वो इसली रिमो हो जाएगी। तो खाली एपलिकेसन ना करके हलके हलके हातों से रब भी करते रहें। तो तीन से चार मीट रब करने के बाद 10 से पंदरा मीट ड्राई होने के लिए ऐसे ही रखना है और फिर वोस कर लेना है। हफते में तीन से चार बार आप इसे जरूर किया करें। आपका स्कीन कॉंपलेक्शन कंप्लेटली फियर हो जाएगा। तो वोस करने के बाद मॉस्टराईजर अपलाई करना मच्ट है। जरूर अपलाई करें। I hope जिन जिन लोगों ने वीडियो देखा हो सभी को अच्छा लगा हो। So please वीडियो को लाइक, सेर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मैंसे हैं नेक्स्ट वीडियो में ने टोपिक के साथ तब तक के लिए टिके और वाइब आए।